हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Android mobile phone में आप अपने mobile फ़ोन की slow charging की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका mobile phone स्लो चार्ज होता है ना, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले mobile फ़ोन को ना रिबूट करना है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें देखिए रिबूट का ये ऑप्शन है, इसे टैप करना है। इससे क्या होगा, mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से, ठीक है। यहाँ पे कुछ बातों का ध्यान रखना है। कभी भी आप अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं ना, तो फ़ोन को चार्ज करने के लिए आपको हमेशा अपने फ़ोन के साथ वाला चार्जर आपको यूज़ करना है। कभी कभार ऐसा होता है ना कि हम किसी भी दूसरे फ़ोन का चार्जर यूज़ कर लेते हैं अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए, इससे हमारा फ़ोन जो है स्लो चार्ज होता है, क्योंकि देखिए दूसरे फ़ोन का जो चार्जर होता है वो हमारे फ़ोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। इस कारण mobile phone स्लो चार्ज होता है, इस बात का ध्यान रखना है। एक बात और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाते हैं तो फ़ोन को चार्जिंग पे चार्जिंग पे लगा के अपने फ़ोन को इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है ना। और देखिए अगर आप अपने mobile फ़ोन को चार्जिंग पे कभी लगाते हैं ना, तो mobile फ़ोन का ये जो अ, मोबाइल डेटा होता है, वाईफाई अगर आपका कनेक्टेड है, ये भी आपके ना बंद रहने चाहिए मोबाइल डेटा, ठीक है। ब्लूटूथ चालू है तो इसे बंद रखना है, लोकेशन चालू है तो बंद रखनी है, ठीक है। तो ये सभी आइकन आपको बंद रखने हैं चार्जिंग पे लगाते समय, ठीक है। छोटी छोटी बातें ध्यान में रखनी है। अगला काम ये करना है, mobile फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है, अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले तो mobile फ़ोन का इंटरनेट आप चालू रखिएगा। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, mobile फ़ोन का जो चार्जिंग पोर्ट होता है ना, जहाँ पर आप, जहाँ पर आप अपने चार्जर का वायर अपने फ़ोन से कनेक्ट करते हैं, <clears throat> mobile phone का चार्जिंग पोर्ट आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है। होता क्या है ना, mobile फ़ोन के चार्जिंग पोर्ट में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी mobile phone स्लो चार्ज होता है। तो ध्यान रखिएगा, चार्जिंग पोर्ट को ना हल्के हाथों से साफ़ करना है, ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो चार्जिंग पोर्ट के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, फ़ोन का चार्जिंग पोर्ट बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो ध्यान रखिएगा, हल्के हाथों से साफ़ करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या, mobile फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, mobile फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे पहले सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना। तो आपको नीचे की साइड में एक ऑप्शन शो हो जाएगा फैक्ट्री रीसेट का, ये वाला फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की slow charging की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद mobile फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करना है, इससे आपके फ़ोन की slow charging की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके mobile फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके mobile फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसकी वजह से आपका mobile phone स्लो चार्ज हो रहा है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो mobile फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है ना।